हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम कक्षा पाँच के विषय हिंदी के राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण टेस्ट को सॉल्व करेंगे, जो कि उत्तरी दिल्ली नगर निगम के द्वारा दिया गया है। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। भाग एक, नीचे दी गई कविता पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बच्चों यहाँ पर एक कविता है, वो इधर से निकला उधर चला गया, वो आंखें फैलाकर बतला रहा था। बच्चों इस कविता में एक बच्चा है जो कि अपने बाबा से क्या बता रहा है, एक बाघ के बारे में कि ब, कि बाबा वो इधर से निकला यानी कि जंगल से निकला और दूसरी ओर चला गया। वो आंखें फैलाकर अपने बाबा को बताया कि हाँ बाबा, बाघ आया उस रात की, उस रात बाघ आया था, आप रात को बाहर ना निकलो, कि अब बाबा आप रात को बाहर मत निकलना, जाने कब बाघ फिर से आ जाए, कि पता नहीं कब, क्या पता आज फिर से बाघ रात में आ जाए। हाँ वो ही वो ही जो उस झरने के पास रहता है। अब कहता है कि बाबा हाँ मैं उसी बाघ की बात कर रहा हूँ, वो जो नदी के ऊपर झरना है जो वहाँ पर रहता है, वहाँ अपन दिन के वक्त गए थे ना एक रोज़। अब कहता है कि बाबा हम वहाँ एक दिन जब दिन था तब वहाँ पर गए थे उस झरने पर, तब मैंने उसे देखा था। अब बच्चे यहाँ पर प्रश्न है, उपरोक्त पंक्तियों में वो शब्द किन के लिए प्रयोग किया गया है? तो बच्चों यहाँ पर ऑप्शन है जंगल और बगीचे के लिए, बालक और बाघ के लिए, झरने और तालाब के लिए, रात और दिन के लिए। तो बच्चों यहाँ पर आंसर है ऑप्शन नंबर ख, बालक और बाघ के लिए। नेक्स्ट है, उपरोक्त कविता के अनुसार बाघ कहाँ रहता है? तो बच्चों ऑप्शन है सड़क के पास, बस में, झरने के पास, कुएं के पास। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर ग, झरने के पास। नेक्स्ट है, यहाँ पानी के किस स्रोत की बात की गई है? ऑप्शन है नदी, तालाब, समुद्र, झरना। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर ग, झरना। अब है भाग दो, निम्नलिखित गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए। सुबह का समय था, पहाड़ों के पीछे से सूरज झांक रहा था। दस वर्ष का बिशन घर से बाहर निकल आया। वह रोज इसी समय इसी रास्ते से कर्नल दत्ता के फार्म हाउस पर जाता है। कर्नल दत्ता की पत्नी पढ़ाई में उसकी मदद करती है। फार्म से लगे सेबों के बाग में कीटनाशक दवा का छिड़काव हो रहा था और बहुत तड़के काम शुरू हो जाता था। तड़के it means बहुत जल्दी सुबह को। बिशन पगडंडी से अभी सड़क तक आ ही रहा था। पगडंडी कहते हैं बच्चों कच्चा रास्ता होता है जो कि संकीर्ण होता है, छोटा होता है, ज़्यादा चौड़ा नहीं होता, कि उसे गोली चलने की आवाज़ सुनाई दी। उसने इधर उधर देखा, कोई भी दिखाई नहीं दिया। वह कुछ ही दूर चला था कि उसे फिर गोली चलने की आवाज़ सुनाई दी। इस बार एक नहीं दो तीन गोलियां एक साथ ही चली थी। गोलियों की आवाज़ से पूरी घाटी गूंज गई। पंछी घबरा गए, आसमान में गोल गोल चक्कर काटने लगे। बिशन सहम कर, सहम कर कहते हैं बच्चों डर कर, पेड़ों की आड़ में छिपकर खड़ा हो गया। अब बच्चों क्वेश्चन है, बिसन कहाँ जा रहा था? ऑप्शन है घर, फार्म हाउस, स्कूल, बाजार। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर ख, फार्म हाउस। नेक्स्ट है बिसन की उम्र क्या थी? ऑप्शन है दस वर्ष, बारह वर्ष, आठ वर्ष या फिर ग्यारह वर्ष। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर के, दस वर्ष थी। नेक्स्ट है सहमकर शब्द का क्या अर्थ है? तो बच्चों ऑप्शन है खुश होकर, दुखी होकर, हैरान होकर या फिर डर कर। तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर घ, डर कर। नेक्स्ट है पंछी क्यों घबरा गए? तो बच्चों ऑप्शन है लोगों को देखकर, गोली की आवाज़ सुनकर, बिसन को देखकर या फिर किसानों की आवाज़ सुनकर। तो आंसर है बच्चों गोली की आवाज़ सुनकर। नेक्स्ट है पगडंडी का क्या अर्थ है? तो बच्चों ऑप्शन है पतली सी पक्की सड़क, खेतों के बीच का संकरा रास्ता, डंडी जैसे पैर या फिर चौड़ा रास्ता। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर ख, खेतों के बीच का संकरा रास्ता। नेक्स्ट है गुरु का पर्यायवाची शब्द बताइए। ऑप्शन है शिक्षक, आदर, शिष्य, विद्यालय। तो बच्चों आंसर है ऑप्शन नंबर के, शिक्षक। नेक्स्ट है सही मुहावरे से वाक्य पूरा कीजिए। चोर ने पुलिस वालों की क्या की? आंख चुरा ली, आंखों में धूल झोंक दी, आंखों का तारा होते हैं या आंख दिखाई दी। तो बच्चों आंसर है आंखों में धूल झोंक दी। चोर ने पुलिस वालों की आंखों में धूल झोंक दी। नेक्स्ट है सही शब्द चुनकर वाक्य पूरा कीजिए। तो बच्चों यहाँ पर है चोर, हथौड़े, ताला, तोड़ा। तो क्या आएगा बच्चों? ने से, को में, का से या फिर ने का। तो यहाँ पर आएगा बच्चों चोर ने हथौड़े से, इट मीन्स ऑप्शन नंबर के। नेक्स्ट है निम्न वाक्य में से क्रिया शब्द ढूंढिए। हाथी धीरे धीरे चलता है। ऑप्शन है हाथी धीरे धीरे चलता है। तो इनमें बच्चों क्रिया शब्द कौन सा है? चलता। ऑप्शन नंबर ग पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है निम्न वाक्य में से सर्वनाम शब्द ढूंढिए। ऑप्शन है हम बरसात में छाते का प्रयोग करते हैं। तो बच्चों ऑप्शन है बरसात, छाता, हम, प्रयोग। तो आंसर है बच्चों ऑप्शन नंबर ग, हम। नेक्स्ट है निम्न वाक्य में से विशेषण शब्द ढूंढिए। मैदान में चार बच्चे खेल रहे हैं। तो इनमें बच्चों विशेषण क्या है? मैदान, चार बच्चे खेल। तो आंसर है बच्चों ऑप्शन नंबर ख, चार। नेक्स्ट है पंडित शब्द का लिंग बदलिए। तो बच्चों यहाँ पर शब्द है पंडित, पंडिता, पंडितानी, पंडिताइन। तो बच्चों इसका आंसर है पंडिताइन। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.